अध्यक्ष मौधे, आज आपने सिक्षा पर अनुदानों की मांग पर हो रही चर्चा पर मुझे बोलने का उशर्डिया अध्यक्ष मौधे, मैं विफ़ार से आता हूँ और जब सिक्षा की बात हो तो भिफ़ार के दो विष्विद्याले को कभी नहीं भूला जा सकता है G20 के समय जिस प्रकास से आदर्निय पधानमंत्री जी ने नालंदा की विरासत को पुरे विश्व के सामने सम्मान देने का काम किया उसके लिए हम सभी बिहार के लोग हमारे पधानमंत्री जी का कोटी-कोटी अभार और धन्यवाद व्यक्त करते हैं एक युवा सांसद होने के नाते मुझे इस बात का भी हवास है कि जहां हमारी बढ़ती जनसंख्या वर्तमान और भविश दोनों ही तरीके से दी देखे तो जहां एक हमें अवसर दिख रहा है वहां एक चुनौती भी है और एक सिक्षिभ भारत ही पांच ट्रिलियन एकोनॉ कामी और ग्लोबल सुपर पावर बनने का सपना देख सकता है अध्यक्ष मौदे हम लोग को गर्व होता है कि आज गुगल हो चाहे माइक्रोसोफ्ट हो या आई बीम हो इन सब का नित्वत एक भारतिये कर रहे हैं आज भारत पुरे विश्व को इंजीनियर और डॉक्टर् व्यवस्ता की देन है और इसी सिक्षा व्यवस्ता को और भी मजबूती देने का काम हमारी सरकार ने किया है इस वर्स सिक्षा रोजगार और कौसल प्रस्रिक्षन के लिए एक 148 लाग करोर रूपया का प्रावधान रखा गया है बजट में घरेलू संस्थानों में इस वर्स के बजट में केंद्र विश्विद्यालयों के अनुदान के लिए 4000 करोड से अधिक रूपया की व्रिधी की गई है जिसमें वित्य वर्स 2024-25 के लिए 15,928 करोड रूपया अवंटित किये गए 2024-25 के आंत्रिम बजट में इस वर्स सिक्षा मंत्राले का कूल बजट 23-26 में 1,12,899 करोड रूपया के मुकाबले 1,20,627 करोड रूपया से 6.8 परतिशत बढ़ा है आईटी को इस वर्स 1202 करोड रूपया अवंटित किये गए जो पिछले वर्स 841 करोड थे एन आईटी इस को 5040 करोड दिये गए जो पिछले वर्स 4820 करोड रूपय थे अध्यक्ष महदे आम बजट भासन 2024 में आदे निवित्य मंत्री निर्मला सितन रमन जी ने नौकरियों को और स्कील ट्रेनिंग से जुड़ी पांच खुबसूरत स्कीम जो लॉंच की है उस विशय पर मैं ध्यान आकिश्काना चाता हूँ जिसमें पहली स्कीम फर्स टाइ वहीं दूसरी स्कीम जॉब क्रियेशन इन मैनुफेक्ट्रिंग इसमें मैनुफेक्ट्रिंग सेक्टर से जुड़े फर्स टाइम इंप्लॉइमेंट को ईपी एफो जमा करने का अधार पर सुरुवाती चार सालों में इंसेंटिव दिया जाएगा इससे 30 लाख युवाओं एफो कॉंट्रिबूशन पर एंप्लॉइर्स को दो साल तक हर महीने 3,000 रुपया का रिंबर्समेंट करेगी चौती स्कीम पार्टिपी पार्टिसिपेशन ऑफ वुमेन इन वर्क फोर्स जिसमें नौकरियों में महिलाओं की हिस्सेदाड़ी बढ़ाने के लिए वर्किंग वुमन हॉस्टल और कई तरह के विमन स्कीलिंग प्रोग्राम सुरू किये जाएंगे पांचवी स्कीम स्कीलिंग जिसके तहत 20 लाख युवाओं को 5 साल में खाट स्कील से ट्रेनिंग किया जाएगा एक हजार इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंसिचूट अपग्रेड किये जाएंगे हर साल 25,000 स्कीलिंग लोन का फायदा दिया जाएगा सरकार 500 टॉप कंपनियों में एक करोड युवाओं को इंटर्शिप देने का काम करेगी सरकार ने 2014 से 2014 तक साथ नए आएटी और साथ नए आएम खोले हैं देश में तीन हजार नए आई टी आई बनाए गए सोलर ट्रीपल आईटी और तीन सो नब्वे उनिवर्सिटी सुरू किये गई है और पिछले दस सालों में हायर एजुकेशन में 28 परतिशत तक की बढ़ो सो में उच सिच्छा संस्थान में 11 परतिशत की व्रिदी हुई है जिसमें सारजनिक विश्विद्यालों की संक्या 316 से बढ़कर 480 हो गई है तक्निकी विश्विद्यालों की संक्या 90 से बढ़कर 183 हो गई है अधनी अध्यक्ष मौदे इन सभी के विकास और बहतर सिक्षा के लिए सरकार पूरी तरीके से प्रियाश्रत है और कस्तूर्बा गांधी बालिका विद्याले के माध्यम से आज 5116 कस्तूर्बा गांधी बालिका विद्यालों में 7.07 लाग शात्राइं पढ़ रही है और पधानमंत्री उन्नत भारत विद्याले के माध्यम से 14500 आदश विद्यालों की अस्तापना की जा रही है इस वर्स 10,080 PM श्री स्कूलों के लिए 5942 करोर रुपय की मनजूरी दी गई है आदनिया देक्ष मौदे आपके माध्यम से मैं एक प्रमुक विशह जो बिहार का भी यह उसको उठाना चाहूंगा जो सेशन डिले का विशह है जहां एक तरफ बिहार के हमारी नौजवान साथी सिक्षा दिक्षा के छेत्र में कड़ी मेहनत करके अपने जीवन को बदलने के लिए प्रयाश्रत है वहीं पर युनिवर्सिटीज का सेशन तीन साल के बज़ाए पाच-पाच सालों में पूरा होता है जिससे वो अपने आने आगे आने वाली जो पढ़ाई है उसको पूरी ठीक धंग से पूरा नहीं कर पाते मैं चाहूंगा उस और आपका ध्यान आक्रिश्ट हो और क्योंकि ये बात बिहार की है युवाओं की है तो मैं कहना दो लो फूल खिल कर चमन को बाहर देंगे और आप दिसा देदो बिहार के नौजवान इस राष्ट को सवार देंगे इस राष्ट को सवार कर देंगे साथी साथ मैं चाहूंगा कि मेरे लोग सबाचेद्र खगडिया में अध्यक्ष महदे एक युनिवर्सिटी की मांग आ आपका ध्यान आकरिष्टो अध्यक्ष महदे साथी साथ मैं जितने भी हाई स्कूल से उनको मॉडल स्कूल विद्याले के रूप में आपके सयोग से तबदीली मिले यह आपसे मैं उमीद करता हूं और ज्यादा नहीं कहते हुए अंत में बस हही कहता हूं कि तरी हिम्मत त तेरी पढ़ाई से जानी जाएगी इनी चंद बातों से कहते हुए मैं सिक्षा की अनुदानों की मांग का पूरा समर्तन करता हूं और फिर से आपका सिक्षा मंत्री का अधन्य पधान मंत्री जी का कोटी-कोटी धन्यवाद देता हूं